आज के हम इस लेक्चर में चैप्टर नुबर फॉर उसका पांचन क्वेस्टिन और चैप्टर के अंदर किस तरीके से कौन-कौन से टापिक मुझूद है चलें शुरू करते हैं हमारे पास यह चैप्टर नुबर फॉर और क्रिस्टिन नुबर फॉर उसके यह नौ पार्ट है पहला पार्ट यहां पर मजूद है मोव dx दs, ex बताता चलों कि यह बताना है कि जो श्टेट्मेंट लिखी हुई है यह दुरूस्त है लीगल है या इल्लीगल है तो यह पर ब्यक्त चुनज के अंदर पिछले लेक्षर पर आपना सुना होगा है कि यह डेटा सिग्मे होता है और इएक्स में जो डेटा पड़ा होगा गया वैल्यूस पड़िभी होंगी औहर डेटा सेग्में हम करवा सकते हैं थूरुद रिचिस्टर तो यह हमआरे पार रिचिस्ट इसकी जो contents है या values है जो data है वो ds में move कर सकता है यह legal है यहाँ पर मैंने दिखती है है यह legal है इसका यह answers है यह second part है इसमें लिखा हूँ है move ds,100h यह illegal इसलिए है कि हमने जैसे बात की कि यह data segment है और segment के अंदर कोई data अगर हमने write करना है वो through any register होगा वो ax होगा, bx, cx यह dx register की मदद से हम data जो है ds में store कर सकते हैं इस वज़े से यह illegal है यह direct हम value, immediate value जो है नहीं write करवा सकते है नेक्स्ट है हमारे पास है move cs, es यह यह core segment है और यह extra segment है segment to segment movement नहीं हो सकती यह हमने भी पिछले lecture में बात पढ़ ली थी तो यह इसलिए illegal है, दुबारा देख ले, segment to segment जो है data move नहीं कर सकता, अगर आपने किसी segment में data move करना है तो उसके लिए आपको किसी register के जरुद पढ़ेगी, general purpose register तो चोथा बात है move wi या w1 यह memory content है, यह किसी register का नाम नहीं है, जैसे ax, bx, ax, ds हैं, किसी तरी कैसे segment वाले register हैं, code segment, data segment, extra segment, source segment, यह उन registers वे से नहीं है, यह memory है, तो किसी भी data segment से आप contents क्यों हैं, किसी memory पर write नहीं कर सकते हैं, इस वज़े से यह ही legal है, memory के उपर किसी data segment वाले register की मदद से write नहीं कर सकते हैं, general purpose होता, register तो फिर write हो सकता था, 7 byte के word लिखना पड़ता, इसी तरीके से हमारे पास लिखा हुआ है exchange, यह भी हमारे पास एक, हमारे पास mnemonics है, इसकी मदद से, हम W1, W2, यह भी memory content है, और यह भी memory location है, जिसका नाम हमने W1, W2 रखा हुआ है, तो memory to memory जो है, हम data write नहीं कर सकते हैं, इस वज़े से यह क्या है, illegal है, तो अगर आप memory to memory, sorry, memory to memory write नहीं कर सकते हैं, memory पर write करना है, तो एक कमस्कम आपकी पास register होना चाहिए, F part है आपके पास, और सब की command लगी हुई है, यहां लिखा हुए, 5 और यहां लिखा हुआ, BL, यह illegal इसलिए है, कि आपके पास destination वाला, यह 5 वाली जगे पर लाजमी तोर पर कोई ना कोई register होना चाहिए, यह memory होनी चाहिए, यहां ना तो memory है, और ना ही register है, यह क्या है, यह B1, B2, यह भी memory, sorry, यह memory location है, और यह भी memory location है, दोनों memory location है, अभी बात हो चुकि है, W1, W2 जी तरह, यहां B1, B2 है, यह इसलिए है, लिखा है, memory to memory operation पर फॉर्म नहीं हो सेका, यहां लिखा हमाँ, add AL, destination side पर register मजूद है, लेकिन यहां 256 लिखा हुआ है, आपको बता है कि AL जो है, 8 bit का register है, 8 bit में 255, 0 से लेका 255 तक का number store हो सकता है, यह out of range चला गया है, यहां पर फोड़ी सी explanation भी निए हुए है, इस वज़े से यह इल लिखा है, नेक्स पार्ट है हमारे पास, move W1, B1, यह W1 तो memory location है, और यह B1, यह भी memory location है, अभी बात हो यह, B1 to B2 नहीं हो सक सकता है, memory to memory moment नहीं हो सकती है, इसी तरहे से अब हमारे पास question number 6 है, उसका पहला पार्ट है, question number 6 में जो दे रखा है, उसमें लिखा हुआ है, कि आपने लिखना है, B minus A करके, आपने A में data store करना है, देखें किताब ने इसको कैसे लिखा है, यह देखें, A is equal to, यह expression लिखें है, A is equal to B minus A, तो इसका क्या मतलब हुआ, B की जो value है, उसमें से A का जवाब माइनिस करना है, जो result आएगा, उसको A में store करना है, यह expression है, यह expression है, जिसको number 6 की, यह हम solve कर रहे हैं, उसको देखें, तो यहाँ पे मैंने पहले सवाल देके बगार पढ़ दिया था, अब आपक है, move A, फिर हमने सब की command इस्तामाल की है, B में से, तो कि destination में से values माइनिस होती है, मैं आपको यह draw करके दिखा देता हूँ, यह देखें, सब की command है, यह आपके पास destination है, इसमें जो value पड़ी है, इसमें से A के contents ने माइनिस करना है, आपके पास क्या लिखा हुआ था, A is equal to B B माइनिस A था, यह देखें, तो इसमें से minus करना था, B में से, B को हमने A में move करवा दी, तुछ से रेगिस्स्रों में रहा हुआ, AX रेग्स्रों में value B की पड़ी है, इसमें से sub करना है, sub की command क्या करती है, destination में से, इस source रेगिस्रों इस सोर्स रेगिस्रों की value को minus करती है, तो इस में कि B-A है यह हो गया जो रिजल्ट है वो AX में पढ़ा हुआ है इस वक्त हमारे पाद तो आम इस रिजल्ट को A में कैसे स्टोड कर सकते हैं लिखा अब आते हैं सेकंड पार्ट में क्या है मैं यहीं से दुबाया पढ़ने की कोशिशन करता हूँ कि यह भी पार्ट है कि जैसे आपके पास होगा यह लिख रहा है A की वैल्यू AX में जा रही है इंक्रीमेंट हो रहा है तो इसको क्या मत्रब हुआ कि आपने A की वैल्यू में इंक्रीमेंट किया है थिर नेगेटिव साइन लगा आए है तो यह जो कमांड बनती है और यह बनती है ए प्लस जवाब आएगा उसके साथ माइनिस किया और यह जो कमांड बनी है वह यह है यह एक्सप्रेशन बनती है किताब में देखेंगे तो बिल्कुल ही नहीं है यह हमारे पास ए कॉंटेंट्स है इसको हम रेजिस्टर में मूफ कराके देखेंगे ए मूफ कर गया एक्स के एक्स में हमने इंक्रीमेंट कमांड लगा दी है आप चाहिए तो एड की मांड भी लगा कि हते है वह इंक्रिमेंट कर देता है एक इंक्रिमेंट होने के बाद नेगेटिव साइन अगर आपने वेडियू के साथ लगानी है तो उसके लिए हमारे पास मेलमोनिक्स है एन इजी तो यह कह करते हैं इसको नेडिव में कनवर्ट करते है तो एन इजी एक्स फिर मूव यह जो सवाल c part उस की तरफ चलरा हूँ यह c part की तरफ चलरा हूँ इसको कैसे कर रहे हैं ए a x में आ गैए मूझन एक्स है और आप वह कह रहा है खेल घर गलाय तो आ एड एक्स भी भी एड हो गया है इसके जो रिजल्ट है एक्स में पड़ा हुआ है मूव सी कॉमा एक्स पहले हमने प्रोग्रेम भी कियो हुए वैसे तो यह मैंने डीटेल आपको समझा दी है तो बहुत है असान्त ही इसी तरीके से पी Мне एक्स में आरा हुआ है पी सब्सक्राइब की पास दुबारा तो तो इसके जो एक्स्रेश्ट बंकी है वह expression में लिखके दिखाता हूँ, यह बन रही है, 2B, add करने से 2B हुआ है, दुबरा add किया है, तो यह 3B हुआ है, 3B होने के बाद, plus 7, और इसके बाद B में इसका result शोटा है, तो यह बनता है, यह का हुआ है, B को 3 दफ़ add करना है, तो B पहली दफ़ा move हुआ है, दुदरी दफ़ add किया, तीसरी दफ़ add किया, 3B हो गया, और फिर add, AX के अंदर 3B का जवाब पढ़ा हुआ, इसमें 7 add किया, तो यह चीज अड़ होगे, इसका result है, B में move करा हुआ है, तो यह मैं आपको किताब में भी द दिखाद रहता है, लेकिन उससे पहले यह देख लेते हैं, next क्या है, E बहुत ही आसान है, AX B में अया हुआ हुआ है, सब हुआ, T माइने से हुआ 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 है, फिर दिक्रीमेंट हुआ है, B माइनिस ए यह अश्याभी है विजिवाब प्रक्सेंदिक इ Fact तो यह code है बहुत ही असान है किताब को मैं आपको दिखा रहता हूं यह हमारा पास किताब है यह लिखा रहा है भी माइस से माइस हुआ तो उसका जो रिज़ट है उसके सेव हो गया अगे पर्ग्रमिंग की एकसराइज है प्रग्रम हम अलेदर से करेंगे नेक्स्ट हमारा पास चेप्टर है अभी हम कंसेप्ट देख रहे हैं कि कुम कुम से बेसिक कंसेप्ट हैं सम्री लेंग्विज में तो अब फ्लैग्स के उपर बात हो रही है यह फ्लैग्स हम यह हमारे पास डीएफ फ्लैग बना हुआ है यहां उसकी डेफिनिशन पर रहे हैं स्टेटिस फ्लैग्स केरी फ्लैग है यह ओन तब होता है एडिशन आप माहिंटी की करते हैं और आ जाता है तो चैप्टर में इसके ऊपर बड़े क्वेस्टन बजी था हम पांच में क्याता है कि आपके पास इवन नंबर और पी एफ वन उसको प्रता है जब आपका यह जो नंबर ओफ वीट्स में वो इवर होती है एडिए जीरो अगर आड़ वेली हो तो यह देखिए यह एफ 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 एच लिता हुआ है एफ एफ का क्या मतलब है यह मैं आप पास एफ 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 है इस वन से एक गांब तीन वन और यह जाएगा इस में चार है इवर एवन यह और टोटल 16 में से 12, 13, 14, 15, 15 जो हैं आपके पास number of ones है जो कि odd है, odd होगा तो zero होगा तो यह parity flag off होगी यह बात जहाते ही होगी है next time जाते हमारे पास next two जो flag है, carry flag, parity flag, यह bits बताई हुए है कि कौन सी location पर होपर तस्वेर भी दी हुई है वहाँ से देख लिएगा अब auxiliary flag हमें पता है कि जब hexadecimal की addition होती है, chapter number 18 में लिए बात हम पीछे इसको डिस्पेस करने है यह मेरा दूसरा lecture है, उसमे auxiliary flag के ओपर बात भी हुई है और addition जब हो रही थी तो यहाँ पर बात होती है कि hexadecimal की addition कैसे हो सकती है, carry उसका कैसे आएगा लिए दरेगे से zero flag है, last instruction आपने कोई चलाई, कोई operation addition का हुआ या subtraction का हुआ, जब आप zero आगे, यह flag on हो जाएगा हम इसकी example करते है, overflow का मतलब जी है कि आपका 8 bit का अभी question चोथे chapter में question भी किया है, 256 AL में जब store कर रहते है, 8 bit का था, 16 bit का है, तो साफ़ जरा है कि उसकी range यह बनती है, minus 32,766 positive value लिखेंगे या negative value लिखेंगे तो इससे बड़ी value आएगी तो overflow हो जाएगा, 8 bit का है तो आपके आपके पास 127,128 negative है, तो overflow हो जाएगा, यह आपके पास range है, 8 bit की और वो 0 से अगर आपके पास 1 byte है, 0 से लिखेंगे तो 255 तक आपके पास character camera लिखेंगे, वैल्यू सोर हो सकती है, यह बात यहा पर लिखी हुई है, range भी दीवी है, यह overflow की example दीवी है, यह overflow की example दीवी है, कि आप addition कर रहें, यह 16 bit का register है, और यह एक भी, यह 16 bit की full memory हो चुकी है, इसके दम्या में कोई 0 नहीं है, तो एक भी next add करेंगे, overflow हो जाएगा, यह overflow हो जाएगा, यह overflow है, तो यह overflow की example यहाँ पर दीवी है, किस तरह की addition अगर किस example में आ जाती है, तो 0 flag on हो जाएगा, तो य यहाँ पर हमारे पास F, F, E, F, यह कौन सी example चल रही है, यह example overflow की example चल रही है, देखें, यह नहाँ पर add 0, यह overflow नहीं है, यह flag आपका off रहेगा, इसे तरीके से हमारे पास signed overflow, unsigned overflow की भी range आप यह चेक कर लगी, यह example दीएगा, इसको आप इसकी exercise पर चलते हैं, पहली example बहु होती असान है, यह values, BX की values यह दी हुई है, यह values यहाँ पर लिकिनी है, add करना है simple, दूसरे video lecture में हमने यह बात पढ़ ली है, addition कैसे होती है, एक्जडेसिमल की F, प्लस F, add करेंगे आप, तो यहाँ पर आपको add करवा के दिखा देता हूं, कि यह E कैसे आया, तो यहाँ पर इसमें यह F है, और यह भी F है, F और F, इसको add करेंगे, the results stored in इस form में आपके पात result आएगा, तो अब उसमें कहा है, कि यह देखेंगे न, F प्लस F, F क्या होता है, आपके पात 15, और यह क्या होता है, यह भी 15 होता है, यह भी 15 होता है, 15 जमा 15 है, कितने होते हैं, आपके पास 30, यह 30, और इसको hexadecimal में देखेंगे, hexadecimal में देखेंगे, वो 16 से होता है, 16 होता है, 16 जमा 15, तो इसमें को देखेंगे, एक यहाँ पर आएगा, और बागी, कितने रह देखेंगे, 16 में से, 30 में से 16 निकाल देंगे, आपके पास 14 है, यह जो 14 है, इसको hexadecimal में यह कहते हैं, यह दूसरे लेक्टर में यह बात हो चुकी है, मैं सिर्फ यह इशारह दे रहाए, 1E, यहाँ पर आगा है, 1E जो है, कहरी जाएगा, अब क्या है, दुबारा FF हैं, तो यही बनेगा, 1E, तो E में एक यह add होगा, यह बन जाएगा, यह बन जाएगा, तो 1F बनेगा, तो F यह है, यह बन जाएगा, इसी तरिके से दोबारा 1F बनेगा, तो F यह है, 1E, तो बारा F बनेगा, 1E, यह carry होगा, इसका मतरब है, overflow हुआ, carry हुआ, sign flag, positive, 1B, most significant bit is, यह most significant 16 bit में इसको लिखेंगे, यहाँ पे है, 1, 1, 1, यह last bit भी on है, 1 है, यह इस form में लिखा हुआ, तेके E, यह बनता है, triple one zero, and one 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 one, यह last है, यह अगर one है, तो इसका मतरब है, sign flag होगा है, इसे दरगे से parity flag, यह क्या आएगी, zero इसलिए आई है, कि यह 15 bits है, 15 odd होता है, odd होता है, तो यह अभी definition में देखे हैं, इसे दरगे से zero flag, यह zero on, नहीं है, इसलिए कि यह सारी values अगर zero होती, यह सारा zero, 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 यह सारा zero होता, तो यह on हो जाता, यह सारा क्योंकि zero नहीं है, इसलिए यह on नहीं है, zero flag on नहीं है, किसी दरगे से carry flag on है, इसलिए कि यहाँ पर आखिनी carry आई है, last bit में, और यहाँ पर overflow, यहाँ पर मजूद है, क्योंकि याद रखें, overflow, उसलिए आता है, जब आख के पास, addition की सुर्फ में, यह value value, यह किताब में गलत लिखा हुआ है, यह overflow हो चुका हुआ है, यह आख देख लेंगे, जब add हुआ, तो यह overflow हो चुका हुआ है, तो यह registers के आपने जवाब देना थे, यह example मैंने आपको क कर दी है, इसी तरीकी से next आपके पास है, अब EL और BL है, 88 bit का register है, अब आपने जवाब देना है, 8 bit के इसाफ से जवाब देना है, यह देखें, यह आपके पास hexadecimal में, यह 4 bit, यह 4 bit, आपके कहरी आ हुआ हुआ, overflow हुआ हुआ हुआ, और यहाँ 0 flag भी on है, overflow भी हुआ यह 00004, 00 most significantly इसलिए यह off हुआ, parity flag even है, नमबर इसलिए on हुआ, 0 इसलिए on हुआ है, तो सारी value 0 है, carry flag on है, overflow भी on है, इचली example में किताब ने जहां गलती से दिख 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 है, इस तरीके से next question है, इस पांचमें चैप्टर में सारे सवाल ऐसे ही है, subtract कर है, hexadecimal की, यह हम chapter number 2, मेरी दूसरी वीडियो में, addition, subtraction हम दो चुके हुआ, वह subtraction की, तो यह convert किया, तो यह उमनता है, most significant bit off है, sign flag 0 है, इसे तरीके से यह सारी 0 flag भी off होगा, parity flag 1 इसलिए है, कि यह even है, चार, चारा, चाबा, इवन तो नहीं है, इसके मुदबर parity flag जो है, off ह अगर उसने AL कहा होता, तो तब तो ठीक था, because there are 8 even numbers, 1 bit in the low bite, off the result, low bite में यहां कोई off नहीं है, यह इसमें गलत लिख दिया है, आप इसको कहीं किताम में यह गलत हो गया है, 0 flag 0 इसलिए है कि यह नहीं है, carry flag 0 इसलिए है कि carry भी कोई नहीं है, imperative flag इसके off होगा, क्योंकि number of ones जो है, यह odd है, अगर odd होती है तो यह 0 होता है, यह even है तो यह one होता है, यह इसको तसी सही करें जिए, तो यह सारी examples ऐसे हैं, move के साथ example दिए है, flag वैसे ही है, आप इसको, अब chapter number 5 exercise भी, आप solve कर सकते हैं, चोटा सा chapter है यह, मैं इसके exercise दिखा आ रहा हूं यह समरी आ रही है, और यह इसके सवाल है, पहरा सवाल भी हो जाएगा, इसी तरीके से, दूतर सवाल भी हो जाएगा, तीसरा सवाल भी हो जाएगा, चोटा सवाल भी हो जाएगा, चोटा सवाल भी हो जाएगा, चोटा सवाल भी हो जाएगा, तो मिलते हैं ने लिक नहीं क्या लाइक करें इसको सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्विक कर दें थैंक यू रड़ मुच असलाम आवी